नमस्कार, स्वागत है आप सभी का CNEWS Bharat में। मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। संभल हिंसा को लेकर सपा और भाजपा में जमकर आरोप प्रत्यारोप का दौर है। एक ओर जहां समाजवादी पार्टी खुलकर संभल हिंसा को bjp की प्रायोजित प्लान बता रही है, तो वहीं भाजपा का कहना है कि इस मामले में हिंसा भड़काने का आरोप सपा सांसद और सपा विधायक के नेता पर लगना बताता है कि सपा ही दंगा और हिंसा कराने वाली पार्टी है। अब ये मामला सियासी सरगर्मी बढ़ाता नजर आ रहा है। इस महत्वपूर्ण मसले पर उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने CNEWS Bharat के सहयोगी गौरव श्रीवास्तव से खास बातचीत की। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
देश में सियासी सरगर्मी लगातार जारी है। महाराष्ट्र चुनाव, झारखंड चुनाव, उत्तर प्रदेश में उपचुनाव के परिणाम आने के बाद सियासत और गरमाई और फिलहाल सियासत और गरमाई क्योंकि यहाँ पर संभल में हिंसा हुई है। विपक्ष के आरोप है सरकार की योजना है और उसको कराया गया है। तो सरकार कह रही है कि निश्चित रूप से विपक्ष की साजिश है अपने हार को ना पचा पाने के कारण। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री योगेंद्र उपाध्याय जानेंगे क्या कहना उनका, क्या कहेंगे। महत्वपूर्ण जीत तमाम रिकॉर्ड को तोड़ते हुए महाराष्ट्र में, उसके बाद फिर संभल हिंसा, लगातार सियासी गर्मी।
देखिए, जो जीता रहा है, जो जीता है, वो क्यों झगड़ा करेगा या झगड़ा कराएगा? सीधे सीधे बात है, जिनकी शर्मनाक हार हुई है, ऐसी हार, एक, एक कहावत है कि मुंह दिखाने लायक नहीं रहे, उससे भी आगे कहें कि मुंह छिपाने लायक भी नहीं रहे। ऐसी हार से बच से छिपा छिपने के लिए, बचने के लिए एक नियोजित दंगा, संभल में दंगा भी नहीं, हमला कराया गया है। उसे दंगा नहीं कहना चाहिए, एक नियोजित हमला। क्योंकि एक और खड़े थे निहत्थे सरकारी और कोर्ट तंत्र के लोग, जिनका कोई मतलब झगड़े टंटे से नहीं था, वो गए थे, सर्वे करने गए थे। उन पर अचानक हजारों की भीड़ इकट्ठी होकर हमला करती है, जिनके पास चाकू, छुरी, कट्टे, पिस्तौल हैं, इस डंडे, लाठी सब हैं, तो वो कहाँ से आ गए सुबह ही सुबह? वह योजना बनाई गई थी। इस योजना से, से कि ये चर्चा में आ जाएगा संभल विषय और उनकी शर्मनाक हार चर्चा से हट जाएगी, यही मकसद उन लोगों का था और साजिशन उन्होंने आग में झोंका संभल को।
अखिलेश यादव बोल रहे हैं कि योजना थी, आप बोल रहे हैं कि इनके द्वारा हमला किया गया और कहीं ना कहीं जो वहाँ की स्थिति है वो बताती है बड़ी भयावह रही, इंटरनेट बंद कर दिया गया है, चार लोगों की मौत भी हुई है। आपको लगता है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ सिस्टम की बेरुखी भी रही, अंदाज नहीं लगा पाया कि इतनी भीड़ एकदम से आ सकती है?
ये बात सही है कि प्रशासन जब गया था, एक शांतिपूर्ण ढंग से काम करने गया था, उसको अंदाज नहीं था कि कोई इतना भड़का रहा होगा, लेकिन वो भड़काने में आए तो उसने प्रशासन ने नियंत्रण भी पाया उन पर फिर, और नियंत्रण पाने के लिए उसको कानून व्यवस्था को सही दुरुस्त करने के लिए अपने जो उनके हथकंडे होते हैं, जो उनके वो तरीके होते हैं, उनको उन्होंने अपनाया है और अपनाना चाहिए भी, क्योंकि अगर हिंसात्मक कार्रवाई पे भीड़ उतरेगी तो उनको रोकने के लिए जो सरकारी साधन है उनका उपयोग करना चाहिए, वो किया गया। इसलिए ये कहना गलत है कि हम लोगों ने उसमें कुछ किया। अच्छा चलिए, हमलावर कौन थे साफ जाहिर है, वो कौन दूसरी तरफ सरकारी तंत्र के लोग थे, हिंदू पक्ष तो था नहीं। अगर हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष में दंगा होता तब ये समझा, एक उनका आरोप किसी हद तक झूठा आरोप कहीं ना कहीं स्टैंड कर सकता था, लेकिन ये आरोप तो बिल्कुल स्टैंड नहीं कर रहा कि एक तरफ सरकारी तंत्र के गिने चुने लोग थे, उंगलियों पर गिने हुए, और दूसरी तरफ हमलावर एक वर्ग विशेष जो उन्हीं का समर्थक माना जाता है उसके लोग थे, तो साफ जाहिर है कि उन्होंने ही कराया था ये।
कहा जा रहा था कि जो भीड़ थी वो हिंदू इलाके की तरफ जा रही थी और बड़ी घटना वहाँ पर हो सकती थी, इसलिए वहाँ पर सरकार ने बहुत बड़े यानी तुरंत कार्रवाई करी।
नहीं, वो तो बट नेचुरल है कि जब भीड़ तंत्र होता है, मॉब साइकोलॉजी किसी फिर नेता के हाथ में नहीं रहती, जिन्होंने भड़काया उनके हाथ में भी नहीं रही होगी। फिर वहाँ पर हर व्यक्ति जो जहाँ पे मुड़ना चाहता होगा मुड़ सकती थी, उसको मोड़ने के लिए सरकारी तंत्र ने यानी प्रशासनिक तंत्र ने अपने साधनों का उपयोग किया और उन्होंने तो आग लगा के, भुस में आग लगा के जमा लो दूर भई, वो वाली बात है। अब वो नेता बख्शे नहीं जाएंगे जिन्होंने ये सब आग लगाई और कानून व्यवस्था को चुनौती देने की कोशिश की।
सपा सांसद और विधायक के बेटे पर एफआईआर हो गई है, क्या कहें?
बिल्कुल सही हुआ है, जो दोषी है वो चाहे जितने बड़े से बड़ा व्यक्ति हो, कानून से बड़ा कोई नहीं है, चाहे वो सांसद हो या उनके बेटे हो, विधायक हो, उनके परिजन हो, वो सब घेरे में आएंगे जिन्होंने गड़बड़ियां की हैं, जिन्होंने हमला कराया है।
क्या लगता है इस तमाम जो घटना हुई है विपक्ष का क्या एजेंडा है, क्योंकि आप लोग लगातार विपक्ष पर आरोप लगा रहे हैं कि उनके द्वारा ही पूरी जो घटना है वो कारित कराई गई।
वो इसलिए मैं कह रहा, आरोप लगा रहा हूँ ना कि वाकई जब उनकी ऐसी शर्मनाक हार हुई है कि मुंह छिपाने की जगह नहीं है, चर्चा में वो शर्मनाक हार ना रहे, संभल की घटना चर्चा में आ जाए, इसलिए उन्होंने ये काम कराया है।
आज congress के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने एक मौन धारण किया और कहा कि सरकार को चेताएंगे, वहां पर डेलीगेशन भी जाने वाला है और सरकार से इस पूरे मामले की जांच की मांग भी करेंगे।
जिनको जनता ने ही मौन करा दिया है वो मौन धारण करें, कुछ भी करें, उससे कोई फ़ायदा नहीं। उनको तरीके हैं विरोध कर प्रकट करने करें, इससे कोई हमें ऐतराज़ भी नहीं। लोकतांत्रिक व्यवस्था में जो तरीके होते हैं करने भी चाहिए। लोकतंत्र में विपक्ष का अपना काम करे, पक्ष अपना काम करे, तभी लोकतंत्र चलता है। इसलिए वो करें, लेकिन वो मौन रखने की बात कर रहे हैं, अच्छी बात है। सरकार ने जिनको मौन कर दिया वो अब बोलेंगे क्या?
एक आखिरी सवाल जरूर रहेगा, उपचुनाव था, सत्ताईस के पहले का सेमीफाइनल बोला जा रहा था, अच्छी जीत मिली है, कितना लाभ देगी सत्ताईस के लिए?
देखिए, जो पिछला चुनाव था लोकसभा का, जिसमें वो भ्रम फैलाने में सफल हो गए कि मोदी जी तीसरी बार आएंगे तो आरक्षण समाप्त कर देंगे, मोदी जी तीसरी बार आएंगे तो संविधान समाप्त कर देंगे। वो एक किताबिया लेके घूमते थे कि संविधान को बदल देंगे, आरक्षण समाप्त कर देंगे। तो वो जो ठगी की थी उन्होंने, राजनीतिक ठगी, राजनीतिक ठग हैं ये लोग, वो ठगी जनता के सामने आ गई। अब उनकी काठ की हंडिया बार बार तो चढ़ेगी नहीं, तो इसलिए वो अब चाहे जो कुछ करें, इस चुनाव का परिणाम सामने आ गया, जनता समझ गई। एक तरफ राजनीतिक ठग खड़े थे, एक तरफ जनता के हित करने वाले राष्ट्रवादी लोग खड़े थे।
तो थे हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार कैबिनेट मंत्री योगेंद्र रूपाल। इनका कहना है कि जो संभल हिंसा हुई है पूरी तरह विपक्ष की साजिश है, इसलिए वहां पर तरह तरह की बातें कही जा रही हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर विपक्ष यहाँ पर हार पचा नहीं पा रहा था तो इस तरह की घटना को अंजाम नहीं कराना चाहिए था। उनके सांसद और विधायक के बेटे पर जो एफआईआर हुई है वो सही हुई है, क्योंकि सभी तरह की जो बातें कही जा रही हैं कहीं ना कहीं इनकी संलिप्तता उस पूरे मामले में पाई गई है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि जो उपचुनाव हुए उसके परिणाम जो सामने आए हैं वो भारतीय जनता पार्टी के लिए संजीवनी भी है और इसका असर आगामी उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में नजर आएगा। क्यों पसंद अपूर्व के साथ गौरव श्रीवास्तव, CNEWS Bharat, लखनऊ।
फिलहाल के लिए खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.